हेलो दोस्तो मैं आपका दोस्त आपके अपने यूट्यूब चैनल मार्केट विजडम में आपका स्वागत करता हूँ दोस्तो एक फरवरी को Reliance Communication ने डिक्लियर किया था कि वो बैंक्रफ्ट्सी कोड के तहट NCLT में इनसॉलवंसी के लिए अपलाई करेगा इस न्यूज के बाद Reliance Communication का शेयर 48% से भी ज़्यादा गिर गया था इस न्यूज का असर Reliance Communication के साथ ADAG ग्रूप के और स्टॉक्स पर भी पड़ा और आज Reliance Infrastructure का स्टॉक 30% से भी ज़्यादा गिर गया दोस्तो इस वीडियो में हम Reliance Infrastructure के स्टॉक पर केस्टडी करेंगे और ये जानने की कुशिश करेंगे कि ये स्टॉक और कहा तक गिर सकता है तो चलिए दोस्तो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो अभी हमने Reliance Infrastructure का डेली चार्ट ओपन किया है यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये Reliance Infrastructure का डेली चार्ट है दोस्तो जैसे कि हम जानते हैं कि 1 February को Reliance Communication की Insolvency की News आई तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये Reliance Infrastructure का 1 February की Stock Price की Candle है जो कि हमने एक सरकल में मार्क की है दोस्तो एक February को इस Stock में बहुत ज़्यादा मूमेंट हमें देखने को नहीं मिली उसके बाद आप देख सकते कि इस Stock में काफी तेज गिरावट हुई और सिर्फ 5 दिनों में ही ये Stock 280 से गिरके आज इस Stock की Closing 108 रुपे पे हुई है दोस्तो सिर्फ 5 दिनों में ही ये Stock 62% से भी ज़्यादा गिर गिर गया है तो दोस्तो ये Stock और आगे कहां तक गिरेगा इसका Bottom क्या होगा इसको Study करने के लिए अब हम इस चार्ट को Higher Time Frame पे Analyze करते है तो दोस्तो अब हमने Reliance Infrastructure का Monthly Chart ओपन कर लिया है अगर हम इसकी Time Frame की बात करेंगे तो यहां से आप देख सकते हैं कि इसका Time Frame जो है यह 2007 से लेके आज की Date तक का है मतलब यह जो चार्ट है यह टूटल 12 साल का चार्ट है तो दोस्तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि January 2008 में Reliance Infrastructure के Stock ने अपना Lifetime High को टच किया था और इस Stock का Lifetime High जो था यह 2641 रुपे था 2008 के Market Crash के बाद यह Stock काफी तेजी से गिरा और उसके बाद धीरे धीरे गिरता रहा दोस्तो एडी एजी ग्रूप में High Date की समस्या हमेशा से रही है और उसका असर Stock पे भी हमेशा रहा है तो दोस्तो अगर हम इसके Support Zone की बात करें तो यहां से आप देख सकते हैं कि October 2008 में Stock ने यहां Support लिया January 2012 में यहां August 2013 में यहां August 2015 में यहां और October 2018 में यहां Support लिया दोस्तो यह जो Support Zone है यह 275 से 325 का Support Zone है दोस्तो जैसे कि हमें पता है कि 1 February को Relaxed Communication की Insolvency की News आई तो यहां से आप देख सकते कि इस Stock ने जो अपना Long Term Support Zone 275 से 325 का था उस Stock को Break किया और उसके बाद यह Stock जो है काफी तेजी से नीचे आया दोस्तो सिर्फ 5 दिनों में ही यह Stock 280 से 108 रुपे पे आ गया तो दोस्तो जैसे कि हम यहां से देख सकते है कि इसका जो Lifetime High था वो 2641 रुपे था और आज इसका Lifetime Low जो है वो सिर्फ 108 रुपे है यह Stock अपने Lifetime High से 26% से भी ज़्यादा गिर गया है तो दोस्तो रिलाइंस इंस्ट्रस्ट्रक्चर का यह Stock आज Lifetime Low पे है तो इस मंतली चार्ट से भी हम इसका Bottom Find Out नहीं कर सकते है तो दोस्तो अगर हम Call साइड में देखे तो Maximum Open Interest जो है यह 10,19,200 का है और यह Maximum Open Interest जो है यह 200 पे है उसी तरीके से 240 के Strike Price पे भी जो Maximum Open Interest है 10,93,000 का Open Interest है तो दोस्तो अगर हम उपरी साइड में देखे तो 200 और 240 की यह Level जो है इसके लिए अब यह High Resistance Zone बन गया है तो दोस्तो अगर हम Put Side में देखे तो 110 की यह जो Strike Price है इस पे Open Interest जो है तक्रीबन 4 लग का है लेकिन Change in Open Interest जो है यह Negative हो गया है तो दोस्तो यहां से हमें यह Signal मिलता है कि Reliance Insurance Structure का Stock जो है वो 110 भी शायद Hold ना कर पाए अगर हम 100 की Strike Price को देखते हैं तो यहां पे जो Open Interest है यह सिर्फ 80,000 के करीब है तो दोस्तो 100 का यह जो Support है यह भी Major Support यहां पे नजर नहीं आ रहा है तो दोस्तो जैसे की ADAG Group में अभी एक अज समंझस की City बनी हुई है Monthly Chart और Option Chain से भी हमें इसका Bottom नहीं मिल रहा है तो इस Case Studies के basis पे हमने कुछ Key Learning को Workout किया है तो चलिए दोस्तों उन Key Learning को देखते हैं पेसिस पे हमने चार Key Learning को Workout किया है हमारी पहली Key Learning यह है कि High Date Return Company से हमेशा दूर रहे हमारी दूसरी Key Learning यह है कि हम हमारे Portfolio को Regular Basis पे Review करे और यह Review का Interval जो हो कम से कम तीन मेने का हो हमारी तीसरी Key Learning यह है कि हमारे Portfolio में जो भी Stocks है उन Stocks से Related जो भी News Market में है उनके बारे में हमेशा अलर्ट रहे और हमारी आखरी Key Learning यह है कि हम हमेशा Stop Loss को लगाए रखे दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा यह आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताए और इस वीडियो को लाइक, शेयर और सबस्क्राइब करना ना भूले